या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नवरात्र के नौवें और आखिरी दिन माता Siddhadatri की पूजा की जाती है। माँ दुर्गा की नौवीं शक्ति देवी Siddhadatri की पूजा करने से भक्तों को सारी सिद्धियां प्राप्त होती हैं। देवी Siddhadatri को माँ सरस्वती का भी एक रूप माना जाता है, क्योंकि माता अपने श्वेत वस्त्र और अलंकार से सुसज्जित अपने भक्तों को महाज्ञान और मधुर स्वर से मंत्रमुग्ध करती हैं। Siddhadatri माँ की पूजा के बाद ही अगले दिन विजयादशमी अर्थात दशहरा का पर्व मनाया जाता है। देवी Siddhadatri का रूप अत्यंत सौम्य है। देवी की चार भुजाएं हैं। दाईं भुजा में माता ने चक्र और गदा धारण किया है और बाईं भुजा में शंख और कमल का पुष्प है। माँ Siddhadatri कमल आसन पर विराजमान रहती हैं। माँ की सवारी सिंह है। माँ की आराधना करने वाले इस दिन को चैत्र नवरात्र में रामनवमी कहा जाता है और शारदीय नवरात्र के अगले दिन अर्थात दसवें दिन को रावण पर राम की विजय के रूप में मनाया जाता है विजयादशमी का पर्व। इस दिन माता Siddhadatri को नवान्न प्रसाद, नवरस युक्त भोजन, नौ प्रकार के पुष्प और नौ प्रकार के ही फल अर्पित करने चाहिए। सर्वप्रथम कलश की पूजा और उसमें स्थापित सभी देवी देवताओं का ध्यान करते हैं। इसके पश्चात माता के मंत्रों का जाप कर उनकी पूजा की जाती है। इस दिन कम से कम नौ कन्याओं को घर में भोग लगाते हैं। नौ दुर्गाओं में Siddhadatri नवम और अंतिम स्वरूप हैं और इनकी पूजा से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस तरह से की गई पूजा से माता अपने भक्तों पर तुरंत प्रसन्न होती हैं। भक्तों को संसार में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन भक्तों को अपना सारा ध्यान निर्वाण चक्र की ओर लगाना चाहिए। ये चक्र हमारे कपाल के मध्य में स्थित होता है। ऐसा करने से भक्तों को माता Siddhadatri की कृपा से उनके निर्वाण चक्र में उपस्थित शक्ति स्वतः ही प्राप्त हो जाती है। देवी दुर्गा के इस अंतिम स्वरूप को नौ दुर्गाओं में सबसे श्रेष्ठ और मोक्ष प्रदान करने वाला माना जाता है। भगवान शिव ने भी इस देवी की कृपा से ये तमाम सिद्धियां प्राप्त की थीं। इनकी कृपा से ही महादेव का आधा शरीर देवी का हुआ था और इसी कारण शिव अर्धनारीश्वर के नाम से प्रसिद्ध हुए।
शिव पुराण के अनुसार जब सृष्टि में रचयिता भगवान ब्रह्मा जी ने देखा, उन्होंने जिस ब्रह्मांड की रचना की है उसमें विकास की गति नहीं है। उन्होंने पाया कि पशु पक्षी और मनुष्य की संख्या में बढ़ोतरी नहीं हो रही है। कहा जाता है प्रजननी सृष्टि उत्पन्न करने का संकल्प किया। ब्रह्मा जी ने जब इस बारे में भगवान विष्णु से पूछा तो उन्होंने महादेव की आराधना करने को कहा। इसके बाद ब्रह्मा जी ने शक्ति के साथ शिव को संतुष्ट करने के लिए तपस्या की। ब्रह्मा जी की तपस्या से परमात्मा शिव संतुष्ट हो अर्धनारीश्वर का रूप धारण कर उनके समीप गए और अपने शरीर में स्थित देवी शक्ति के अंश को पृथक कर दिया। तब ब्रह्मा जी ने उस परम शक्ति की स्तुति की। ब्रह्मा जी की स्तुति से प्रसन्न होकर शक्ति ने अपनी भ्रकुटी के मध्य से अपने ही समान कांति वाली एक अन्य शक्ति की सृष्टि की, जिसने हिमालय की पुत्री पार्वती रूप में जन्म लेकर महादेव से मिलन किया। माँ Siddhadatri को विद्या की देवी माँ सरस्वती का भी स्वरूप माना जाता है। नवरात्र में जिन देवियों के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है, उनमें माँ Siddhadatri को सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना गया है। इन्हें संपूर्णता की देवी भी कहा गया है। वैसे तो माँ Siddhadatri की पूजा कभी भी की जा सकती है, लेकिन नवरात्र के नौवें दिन को श्रेष्ठ माना गया है। इस दिन विधि विधान और पूरी निष्ठा से माँ Siddhadatri की पूजा करने वाले भक्तों को सभी सिद्धियां प्राप्त होती हैं। दुनिया में कुछ भी उनके लिए असंभव नहीं है। माँ की कृपा से साधक में सभी क्षेत्रों में विजय प्राप्त करने के लिए सामर्थ्य आ जाती है। कहा जाता है कि साधारण मनुष्यों के अलावा ऋषि मुनि और देवता भी हर काम में सफलता पाने के लिए माँ Siddhadatri की पूजा साधना करते हैं। माँ Siddhadatri की साधना से लोगों की सभी भौतिक और आध्यात्मिक मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इनकी कृपा से कठिन से कठिन कार्य भी चुटकी में संभव हो जाते हैं। हिमाचल के नंदा पर्वत पर इनका प्रसिद्ध तीर्थ है। अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशित्व और वशित्व, ये आठ सिद्धियां होती हैं। सच्चे मन से विधि विधान से उपासना आराधना करने से ये सभी सिद्धियां प्राप्त की जा सकती हैं। इन सिद्धियों के बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। देवी माँ के दाहिने तरफ नीचे वाले हाथ में चक्र, ऊपर वाले हाथ में गदा और बाईं तरफ के नीचे वाले हाथ में शंख और ऊपर वाले हाथ में कमल का पुष्प है। Siddhadatri माँ का वाहन सिंह है और ये कमल पुष्प पर भी आसीन होती हैं।
विधि विधान से नौवें दिन देवी Siddhadatri की उपासना करने से सिद्धियां तो प्राप्त होती ही हैं, साथ ही साथ लौकिक और पारलौकिक सभी प्रकार की कामनाएं भी पूर्ण होती हैं। माँ के चरणों में शरणागत होकर निरंतर उपासना करने से, देवी का स्मरण, ध्यान, पूजन करने से अमृत पद की प्राप्ति होती है। भगवती Siddhadatri का ध्यान करने से निर्वाण चक्र जागृत होता है, जिससे सिद्धि रिद्धि की प्राप्ति होती है। नवरात्र के नौवें दिन Siddhadatri की पूजा पाठ करने से अपने कार्यों में आ रहे सारे व्यवधान समाप्त हो जाते हैं और सभी मनोकामनाएं स्वतः पूर्ण हो जाती हैं। नवरात्र में नौ दिन माता दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। माँ की महिमा को कौन नहीं जानता, इनसे जुड़ी हुई कई कथाएं हैं। आइए जानते हैं माँ दुर्गा से जुड़ी हुई कुछ प्रमुख कथाओं के बारे में। पहली कथा के अनुसार लंका युद्ध में ब्रह्मा जी ने श्री राम से रावण वध के लिए चंडी देवी का पूजन कर देवी को प्रसन्न करने को कहा और बताए गए अनुसार चंडी पूजन और हवन हेतु दुर्लभ 108 नीलकमल की व्यवस्था की गई। वहीं पर दूसरी ओर रावण ने भी अमरता के लोभ में विजय कामना से चंडी पाठ प्रारंभ किया। ये बात इंद्रदेव ने पवन देव के माध्यम से श्री राम के पास पहुंचाई। परामर्श दिया कि चंडी पाठ यथासंभव पूर्ण होने दिया जाए। इधर हवन सामग्री में पूजा स्थल से एक नीलकमल रावण की मायावी शक्ति से गायब हो गया और राम का संकल्प टूटता सा नजर आने लगा। भय इस बात का था कि देवी माँ रुष्ट न हो जाए। दुर्लभ नीलकमल की व्यवस्था तत्काल असंभव थी। तब भगवान राम को सहज ही स्मरण हुआ कि मुझे लोग कमल नयन यानी नवकंच लोचन कहते हैं, तो क्यों ना संकल्प पूर्ति हेतु एक नेत्र अर्पित कर दिया जाए। और प्रभु श्री राम जैसे ही तुड़ीर से एक बाण निकालकर अपना नेत्र निकालने के लिए तैयार हुए, वैसे ही देवी ने उनका हाथ पकड़ लिया और कहा, राम मैं प्रसन्न हूँ, और विजयश्री का उन्हें आशीर्वाद दिया। मान्यताओं के अनुसार दूसरी कथा इस प्रकार है कि जब रावण चंडी का पाठ कर रहे थे और उस पाठ में यज्ञ कर रहे ब्राह्मणों की सेवा में ब्राह्मण बालक का रूप धरकर हनुमान जी भी आ गए। निस्वार्थ सेवा देकर ब्राह्मणों ने हनुमान जी से वर मांगने को कहा। इस पर हनुमान जी ने विनम्रता पूर्वक कहा कि प्रभु आप प्रसन्न हैं तो जिस मंत्र से यज्ञ कर रहे हैं उसका एक अक्षर मेरे कहने से बदल दीजिए। ब्राह्मण इस रहस्य को समझ नहीं सके, तथास्तु कह दिया। और इस तरह मंत्र में जया देवी भूर्ति हरणी यानी कि प्राणियों की पीड़ा हरने वाली, और वहां पर का बदलने से भूर्ति करणी का अर्थ हो गया, यानी प्राणियों को पीड़ित करने वाली।
इससे देवी रुष्ट हो गई और रावण का सर्वनाश करवा दिया। हनुमान जी ने श्लोक में हा की जगह का करवाकर रावण के यज्ञ की दिशा ही बदल दी। नवरात्र पर्व से जुड़ी एक अन्य कथा के अनुसार देवी दुर्गा ने महिषासुर का वध किया था। पौराणिक कथाओं के अनुसार महिषासुर के एकाग्र ध्यान से बाध्य होकर देवताओं ने उसे अजेय होने का वरदान दिया। उसको वरदान देने के बाद देवताओं को चिंता हुई कि वो अपनी शक्ति का गलत प्रयोग करेगा और प्रत्याशित प्रतिफल स्वरूप महिषासुर ने नरक का विस्तार स्वर्ग के द्वार तक कर दिया और उसके इस कृत्य को देखकर देवता विस्मय की स्थिति में आ गए। महिषासुर ने सूर्य, इंद्र, अग्नि, वायु, चंद्रमा, यम, वरुण और अन्य देवताओं के सभी अधिकार छीन लिए और स्वयं स्वर्ग लोक का मालिक बन बैठा। देवताओं को महिषासुर के प्रकोप से पृथ्वी पर विचरण करना पड़ रहा था। तब सभी देवताओं ने मिलकर त्रिमूर्ति से विनती की। ब्रह्मा, विष्णु और शिव ने अपने शरीर की ऊर्जा से एक आकृति बनाई और सभी देवताओं ने अपनी शक्तियां उस आकृति में डाली और इस प्रकार दुर्गा को शक्ति के रूप में प्रकट किया। दुर्गा की छवि बेहद सौम्य और आकर्षक थी। उनके कई हाथ थे, क्योंकि सभी देवताओं ने मिलकर उन्हें शक्ति दी थी, इसलिए वो सबसे अधिक शक्तिशाली मानी गई। माँ दुर्गा को शिव का त्रिशूल मिला, विष्णु का चक्र, ब्रह्मा का कमल, वायुदेव से उन्हें नासिका मिली, हिमावंत यानी पर्वतों के राजा हिमालय से कपड़े, धनुष और शेर मिला और ऐसे ही एक एक कर शक्तियों से वो दुर्गा बनी और युद्ध के लिए तैयार हुई। नौ दिन देवी महिषासुर संग्राम हुआ। जब दुर्गा यानी देवी ने महिषासुर पर हमला किया और एक एक कर दैत्यों को मारना शुरू किया, तब महिषासुर को मारने के लिए उन्हें नौ दिन लगे। इसीलिए नवरात्र को नौ दिन मनाया जाता है। कहते हैं कि हर दिन युद्ध में देवी ने अलग अलग रूप लिया था, इसीलिए नौ दिन नौ अलग अलग देवियों की पूजा की जाती है। हर दिन को अलग रंग से जोड़कर भी देखा जाता है। इससे जुड़ी अन्य कथाएं भी हैं। देवी दुर्गा को अष्ट भुजाओं वाली कहा जाता है। कुछ शास्त्रों में दस भुजाओं वाला भी कहा गया है। वास्तुशास्त्र में आठ अहम दिशाएं होती हैं, लेकिन कई जगहों पर दस कोण या दिशाओं की बात की जाती है। इनमें है प्राची यानी पूर्व, प्रतीची यानी पश्चिम, उदीची यानी उत्तर, अवाची यानी दक्षिण, ईशान अर्थात नॉर्थ ईस्ट, अग्रिया यानी साउथ ईस्ट, नैऋत्य यानी साउथ वेस्ट, वायु अर्थात नॉर्थ वेस्ट, ऊर्ध्व आकाश की ओर, अधरस्थ पाताल की ओर। कई जगह आठ दिशाएं ही मानी जाती हैं, क्योंकि आकाश और पाताल की ओर को दिशा का दर्जा नहीं दिया जाता। हिंदू शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना गया है कि देवी दुर्गा हर दिशा से अपने भक्तों की रक्षा करती हैं और यही कारण है कि उनकी आठ भुजाएं हैं जो आठों दिशाओं में काम करती हैं। देवी को शेर पर सवार बताया गया है। दुर्गा का वाहन शेर है, जो इसे अतुल्य शक्ति से जोड़कर देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि शेर पर सवार होकर दुर्गा माँ दुख और बुराई का अंत करती हैं। दुर्गा को त्र्यंबके भी कहा जाता है, यानी तीन आंखों वाली। शिव भी त्रिनेत्र कहलाए, जिनकी तीन आंखें हैं। दुर्गा को शिव का ही आधा रूप माना जाता है, जिसे शक्ति भी कहा जाता है। दुर्गा की तीन आंखें अग्नि, सूर्य और चंद्र का प्रतीक मानी जाती हैं। नवरात्र को दुर्गा पूजा के नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि भगवान राम ने माँ दुर्गा की पूजा की थी, जिन्हें राम ने महिषासुर मर्दिनी के नाम से ही संबोधन किया था। जिन्हें राम ने महिषासुर मर्दिनी के नाम से ही संबोधित किया था। ये पूजा रावण से युद्ध करने के पूर्व की गई थी और इसीलिए दशहरा नवरात्र के अंत में मनाया जाता है। जिस दिन रावण का वध हुआ था, राम जी ने दुर्गा पूजा के समय 108 नीलकमल चढ़ाए थे, इसीलिए 108 अंक को शुभ माना जाता है। पितृपक्ष में पितरों की पूजा के बाद ऐसा माना जाता है कि घर की शुद्धि होती है और उसके बाद आता है देवी पक्ष यानी नवरात्रि, और इसके बाद से हर तरह के त्योहारों की शुरुआत होती है। ऐसा माना जाता है कि देवी पक्ष के पहले दिन माँ दुर्गा अपने बच्चों के साथ पृथ्वी की ओर यात्रा करना शुरू करती हैं। नवरात्र के नौ दिनों में देवी माँ के विभिन्न स्वरूपों के बारे में हमने बात की। इसके अलावा माँ के औषधीय महत्व और नवरात्र और नौ दुर्गा से जुड़ी कुछ अन्य बातों की चर्चा भी की। अगली कड़ी में हम बात करेंगे दशहरा अर्थात विजयदशमी पर्व के बारे में। इसके अलावा कुछ और बातों की भी चर्चा होगी। देखते रहिए हमारा YouTube channel. यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी माँ की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।